दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, पटना में तीन साल बाद टूटा गर्मी का रिकॉर्ड, सात जिले हीट वेव की चपेट में, बक्सर में पारा तियालीस दशमलव दो डिग्री पर पहुंचा।
जा
दक्षिण बिहार में पछुआ के प्रचंड प्रवाह से तेज झुलसने वाले गर्मी की है और अधिकतर जिलों में लू जैसी परिस्थितियां हैं। देखिए, धूप से आम जनजीवन प्रभावित होने लगा है।
है।
दोपहर कड़ी धूप और गर्म हवा के थपेड़े ने परेशान कर दिया है। पिछले चौबीस घंटे में राजस्थान की ओर से आ रही गर्म हवाएं सूरज की प्रचंड किरणों से ताप पाकर और प्रबल हो गई है।
है।
आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में राज्य के सात जिले हीट वेव की चपेट में आ गए हैं। अगले कुछ दिनों के लिए जिन जिलों के लिए अलर्ट जारी किया गया उनमें पटना, गया, शेखपुरा, जमुई, बक्सर, बांका और नवादा शामिल है। अगली बड़ी खबर, उत्तर बिहार में बारिश, दक्षिण में लू के थपेड़े, तीन दिन में चार डिग्री पड़ेगा पारा। मौसम विभाग ने लू को लेकर आम लोगों को किया अलर्ट। जी हाँ, बिहार में मौसम पूरी तरह से चौंकाने वाला है। उत्तर बिहार में जहां हल्की बारिश और बूंदाबांदी हो रही है, वहीं दक्षिण बिहार लू की चपेट में है। राज्य में पारा तियालीस डिग्री पार हो गया है। मौसम विभाग ने तीन दिन में अधिकतम तापमान में चार डिग्री की बढ़ोतरी का अलर्ट जारी किया है। ऐसे में मौसम सेहत को लेकर काफी खतरनाक होने वाला है। थोड़ी सी लापरवाही जान पर भारी पड़ सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक 24 घंटे के दौरान राज्य के उत्तर पूर्व भाग के एक दो स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा दर्ज की गई है। इसमें किशनगंज में 12.4 एमएम बारिश रिकॉर्ड की गई है, जबकि अन्य भागों में मौसम पूरी तरह शुष्क बना रहा है। साथ ही मौसम विभाग के मुताबिक राज्य के उत्तरी भागों में पूर्वी एवं दक्षिणी पूर्वी हवा का प्रभाव और दक्षिणी भागों में पछुआ एवं उत्तर पछुआ हवा का प्रभाव हो रहा है। इन मौसमी कारकों के प्रभाव से राज्य के उत्तरी भागों के पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज जिले के एक दो स्थानों पर दो दिनों तक हल्की से बारिश का पूर्वानुमान है। इसके अलावा राज्य के अन्य भागों में मौसम शुष्क बना रहेगा। राज्य के दक्षिणी भागों में अगले 48 घंटे तक लू की स्थिति बनी रहेगी। लू को देखते हुए लोगों से सावधानी बरतने की अपील की जा रही है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि आने वाले तीन दिनों में अधिकतम तापमान में चार डिग्री तक बढ़ोतरी होगी। बड़ी खबर, जमीन का सर्वे पूरा होते ही नीतीश सरकार किसानों से वसूलेगी तीन गुना लगान। जी हाँ, बिहार के जिन इलाकों में सर्वे का काम पूरा हो जाएगा वहां के किसानों का खर्चा बढ़ जाएगा। उन इलाकों के किसानों को जमीन की लागत के रूप में तीन गुनी राशि का भुगतान करना होगा। लेकिन सर्वे पूरा होने के साथ लाभ यह होगा कि राज्य भर के लगान की दर में एक रूपता आ जाएगी। अभी उन इलाकों के लिए अलग दर है जहाँ रिवीजन सर्वे हुआ था। कैडेस्ट्रल सर्वे वाले जिलों के लिए दर अलग है। दर रिवाइज होने पर हर साल किसानों पर लगभग 500 करोड़ का बोझ बढ़ जाएगा।
अगली बड़ी खबर, पूर्व मध्य रेल के 24 स्टेशनों पर लगाए गए एटीबीएम टिकट से लेकर प्लेटफॉर्म टिकट तक के लिए अब नहीं लगेगी कतार, बनाना होगा स्मार्ट कार्ड। जी हाँ, यात्रियों को आसानी से टिकट उपलब्ध कराने हेतु स्टेशनों पर ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन लगाए जा रहे हैं। इसी क्रम में पहले चरण में पूर्व मध्य रेल के ए वन एवं ए ग्रेड के 24 प्रमुख स्टेशनों पर 80 कार्ड आधारित एटीबीएम स्थापित किए गए हैं। एटीबीएम के जरिए रेल यात्री टिकट काउंटर पर बिना लाइन में लगे अनारक्षित टिकट खरीद कर यात्रा कर सकते हैं। एटीबीएम से प्लेटफॉर्म टिकट भी कटाया जा सकता है। एटीबीएम से टिकट लेने के लिए यात्री को सबसे पहले टिकट काउंटर से स्मार्ट कार्ड लेना होगा। स्मार्ट कार्ड एक बार लेने के बाद इसे कभी भी रिचार्ज कराया जा सकता है। इस कार्ड के जरिए ही टिकट के पैसे का भुगतान होता है। इसमें दानापुर मंडल के पटना जंक्शन पर छः, बक्सर, आरा, दानापुर, राजेंद्र नगर, पाटलिपुत्र स्टेशनों पर तीन तीन मशीन सहित कुल इक्कीस कार्ड आधारित एटीबीएम स्थापित किए गए हैं। बड़ी खबर, बिहार में मैली होती जा रही है गंगा। कैग रिपोर्ट में खुलासा, चार सालों में 1800 गुना बड़ा प्रदूषण, छह सौ चौरासी करोड़ नहीं हुए खर्च। जी हाँ, बिहार में छठ महापर्व की शुरुआत हो गई है। रोज की तुलना में लाखों की संख्या में लोग गंगा की आस्था में डुबकी लगाएंगे, लेकिन अधिकारियों और सिस्टम की लापरवाही के कारण बिहार में गंगा और पानी पीने और नहाने के योग्य नहीं बचा है। साल दर साल यहाँ गंदगी का स्तर बढ़ते जा रहा है। गंगा को स्वच्छ और निर्मल करने के लिए करोड़ों रुपए खर्च किए जा रहे हैं। इसके बाद भी गंगा का पानी प्रदूषित होता जा रहा है। इसका खुलासा विधानसभा में पेश कैग की रिपोर्ट में हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक बिहार में प्रदूषण के प्राथमिक स्रोत गंगा नदी के तट पर स्थित शहरों से वहित मल, घरेलू अपशिष्ट जल का आना है। गंगा पर इसका असर हो रहा है। इसका पानी पीने और नहाने के उपयुक्त नहीं है। पूर्वी भारत में कोलकाता के बाद दूसरे बड़े सबसे बड़े शहरी क्षेत्र पटना में ड्रेनेज सिस्टम 200 साल पुराना है और यह बेहद खराब स्थिति में है। अगली बड़ी खबर, सिपाही भर्ती शारीरिक परीक्षा में 12 फर्जी अभ्यर्थी गिरफ्तार, हस्ताक्षर और अंगूठे का निशान नहीं मिलने पर हुई कार्रवाई। यह सरकारी नौकरियों में सेटिंग का खेल कोई नया नहीं है, अक्सर ऐसे मामले सामने आते रहे हैं। ताजा मामला बिहार में चल रही सिपाही भर्ती परीक्षा से जुड़ा हुआ है। पटना के गर्दनी बाग में सोमवार को आयोजित कांस्टेबल भर्ती की शारीरिक परीक्षा के दौरान बारह फर्जी अभ्यर्थी पकड़े गए हैं। गिरफ्तार अभ्यर्थियों ने स्कॉलर की मदद से कांस्टेबल भर्ती की लिखित परीक्षा पास करने के बाद शारीरिक परीक्षा में शामिल होने पहुंचे थे, लेकिन जब इनके हस्ताक्षर और अंगूठे के निशान मिलाए गए तो वे मैच नहीं किए, जिसके कारण सभी पकड़े गए। गिरफ्तार सभी बारह अभ्यर्थियों को गर्दनीबाग थाने के हवाले कर दिया गया। बड़ी खबर, बिहार में डीजल ने भी लगाई शतक, पटना समेत कई जिलों में कीमत सौ के पार। जी हाँ, महंगाई की मार झेल रहे लोगों को पेट्रोल और डीजल से किसी तरह की राहत मिलती दिख नहीं रही है। पेट्रोलियम ही नहीं, घरेलू व कमर्शियल एलपीजी, सीएनजी, पीएनजी की कीमत भी बढ़ा दी गई है। आपको बता दें कि बिहार में डीजल की कीमत पटना समेत कई जिलों में सौ पार कर चुकी है। बिहार के कई शहरों में डीजल की कीमत सौ रुपये की दहलीज को लांघ गई है। इन शहरों में भागलपुर, पूर्णिया, गया, सिवान और किशनगंज शामिल है। बीते पंद्रह दिनों में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में तेरह दिन बढ़ोतरी हुई है। बाईस मार्च से पेट्रोल और डीजल की कीमतें बढ़नी शुरू हुई थी। इन पंद्रह दिनों में केवल चौबीस मार्च और एक अप्रैल को कीमतें नहीं बढ़ी थी।
अगली बड़ी खबर, राज्य कर्मियों और पेंशन भोगियों का तीन प्रतिशत बढ़ा डीए, अब चौंतीस फ़ीसदी मिलेगा महँगाई भत्ता। बिहार सरकार ने राज्य कर्मियों और पेंशन भोगियों को तीन प्रतिशत और महँगाई भत्ता बढ़ाने का फैसला लिया है। कैबिनेट ने पिछले दिनों में हुई बैठक में यह फैसला लिया गया है। डीए तीन फ़ीसदी बढ़ाया गया है, अब चौंतीस फ़ीसदी डीए को स्वीकृति दी गई है। एक जनवरी दो हज़ार बाईस के प्रभाव से इकतीस प्रतिशत के स्थान पर चौंतीस प्रतिशत महँगाई भत्ता का लाभ बिहार सरकार के कर्मचारी और पेंशनर्स को मिलेगा। ये बढ़ोतरी सातवें केंद्रीय वेतन आयोग की सिफारिश के तहत स्वीकृति फॉर्मूले पर आधारित है। बड़ी खबर, नीतीश कैबिनेट ने लिया फैसला, पहली दफे शराब पीते पकड़े गए तो सिर्फ़ दो से पाँच हज़ार जुर्माना देकर छूट जाएँगे। जी हाँ, बिहार में अब अगर पहले दफे शराब पीकर पकड़े जाएँगे तो सिर्फ़ दो से पाँच हज़ार रुपये जुर्माना देकर ही छूट जाएँगे। नीतीश सरकार ने कल कैबिनेट की बैठक में इसकी नियमावली को मंजूरी दे दी है। कैबिनेट की बैठक में कल उसके लिए नियम तय कर दिया गया है। सरकार ने तय किया कि पहले दफे शराब पीते पकड़े गए व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के पास पेश किया जाएगा, जहां दो से पाँच हजार के बीच जुर्माना लेकर उसे छोड़ दिया जाएगा। लेकिन सरकार ये भी कह रही है कि मजिस्ट्रेट के पास जुर्माना देकर छूटने का अधिकार हर एक व्यक्ति को नहीं होगा। ये सरकार और पुलिस तय करेगी कि किस व्यक्ति को मजिस्ट्रेट के पास पेश कर सिर्फ जुर्माना लेकर छोड़ दिया जाए। वहीं अगर पहले दफे के बाद कोई दूसरे दफे पकड़ा जाता तो उसे जेल जाना होगा और उसके लिए दस साल की सजा का प्रावधान होगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में सारे शराबबंदी जल्द ही आएँगे जेल से बाहर, केस भी होगा बंद, आधी कीमत देकर छूटेंगे गाड़ी। जी हाँ, बिहार में शराबबंदी संशोधन कानून का लाभ जेल में पहले से बंद शराबियों को भी मिलेगा। पहली बार शराब पीने के जुर्म में जेल में बंद अभियुक्त भी अब जेल से रिहा हो जाएँगे। जिन अभियुक्त की तीस दिन की मियाद पूरी हो गई है वह जेल से बाहर आएँगे। इसके अलावा हाल ही में पकड़े गए शराबी जिनकी तीस दिन की मियाद पूरी नहीं हुई है वो भी दो हजार से पाँच हजार तक का जुर्माना भर कर रिहा हो सकेंगे। यही नहीं, उनके ऊपर चल रहा केस भी बंद कर दिया जाएगा। इसके अलावा शराबबंदी कानून के उल्लंघन में पहले से जब्त किए गए वाहन या सील परिसर भी जुर्माना देकर मुक्त कराए जा सकेंगे। बड़ी खबर, बिहार में आईटीआई एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू, मई में होगी प्रवेश परीक्षा। जी हाँ, बिहार में एक सौ उनचास आईटीआई में नामांकन के लिए 2 मई तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होगा। इस बाबत बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने अधिसूचना जारी कर दी है। बीसीईसीबी ने प्रौद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान प्रतियोगिता परीक्षा 2022 की जानकारी W W dot B C C board dot Bihar dot government dot in पर जारी की है। राज्य भर के एक सौ उनचास सरकारी आईटीआई है, इसमें लगभग पच्चीस हजार से अधिक सीटें हैं। इन प्रशिक्षण में लगभग दो दर्जन ट्रेडों में प्रशिक्षण दिया जाता है।
अगली बड़ी खबर, बिहार के आंगनबाड़ी केंद्रों की होगी औचक जांच, बंद केंद्रों पर होगी सख्त कार्रवाई, निन्यानवे लाख बच्चे करते हैं पढ़ाई। जब बिहार में कोरोना काल के समाप्त होने के बाद सामान्य जनजीवन और कार्यों को गति देने तथा आंगनबाड़ी केंद्रों के अमूमन बंद रहने की शिकायतों को दूर करने के लिए आंगनबाड़ी केंद्रों की औचक जांच की जाएगी। समेकित बाल विकास निदेशालय के कार्यपालक निदेशक आलोक कुमार के अनुसार बंद पाए जाने वाले आंगनबाड़ी केंद्रों के कर्मी एवं संबंधित बाल विकास परियोजना पदाधिकारियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। अगली बड़ी खबर, आर्मी भर्ती के लिखित परीक्षा नहीं लेने के खिलाफ सड़क पर उतरे अभ्यर्थी। जी हाँ, फिजिकल और मेडिकल परीक्षा देने के बाद अब तक लिखित परीक्षा नहीं होने को लेकर आर्मी बहाली के अभ्यर्थियों का गुस्सा मंगलवार को फूट पड़ा। सैकड़ों की संख्या में अभ्यर्थियों ने मंगलवार की शाम पहले पूरे शहर में मार्च किया, इसके बाद स्टेशन परिसर में प्रदर्शन किया और फिर लोहिया चौक रेलवे के ढाल को जाम कर दिया। अभ्यर्थियों का कहना था कि लोग पिछले कई सालों से आर्मी बहाली के लिए मेहनत कर रहे हैं। दो साल पहले उनकी मेडिकल और फिजिकल परीक्षा हुई थी। इसके बाद से आर्मी भर्ती बोर्ड की तरफ से लिखित परीक्षा लेने की कोई पहल नहीं हो रही है। लगभग आधे घंटे रेलवे ढाल जाम रहने के बाद सदर एसडीएम मनीष कुमार वहां पहुंचे और प्रदर्शन कर अभ्यर्थियों से बात की। अगली बड़ी खबर, सूबे के साथ स्टेट हाईवे की चौड़ाई होगी इक्कीस फीट, एडीबी के सहयोग से इन नौ जिलों को मिलेगा लाभ। जब बिहार के साथ स्टेट हाईवे की चौड़ाई बढ़ाई जाएगी, एशियन विकास बैंक की सहायता से पथ निर्माण विभाग इन सड़कों को कम से कम दो लेन बनाएगा। इससे इन सड़कों की मौजूदा चौड़ाई में प्राय पाँच फीट का इजाफा होगा और यह इक्कीस फीट हो जाएगा। इन सड़कों के निर्माण से प्रत्यक्ष तौर पर नौ जिलों को लाभ होगा, जिसमें कटिहार, पूर्णिया, बांका, किशनगंज, सहरसा, खगड़िया, पश्चिमी चंपारण, नवादा और औरंगाबाद जिलों को लाभ होगा। और अंत की बड़ी खबर, बीएसएससी ने जारी की माइनिंग ऑफिसर के लिए प्रारंभिक परीक्षा की तिथि, सौ अंकों का होगा एग्जाम। जी बिहार कर्मचारी चयन आयोग ने खान एवं भूतत्व विभाग के अधीन खान निरीक्षक के खाली पदों पर नियुक्ति को लेकर मंगलवार को परीक्षा की तिथि जारी कर दी है। यह एग्जाम मई महीने में आयोजित की जाएगी। इसके लिए आयोग की ओर से 22 अक्टूबर 2021 तक आवेदन लिए गए थे। आपको बता दें कि माइनिंग विभाग में सौ पदों पर नियुक्ति होनी है। आज के लिए आपका सवाल बताए कि नीतीश सरकार के द्वारा शराबबंदी कानून पर जो फैसले लिए गए हैं वह सही है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।